नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel smart study 101 पर और मैं हूं दिव्या वर्मा। दोस्तों, हम मध्यकाल की मूर्ति कला पढ़ रहे थे, जिसमें हम लोगों ने ऑलमोस्ट सभी टॉपिक कंप्लीट कर लिए हैं। केवल दो टॉपिक आपके रह गए हैं, जिसमें हम खजुराहो की मूर्तिकला पढ़ेंगे और कोणार्क के सूर्य मंदिर की मूर्तिकला को हम कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो दो टॉपिक आज की वीडियो में हम कंप्लीट कर लेंगे और इसके बाद में आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए फिर पढ़ना शुरू करते हैं। और दोस्तों, अगर आपने इससे पहले की क्लासेस अभी तक नहीं देखी हैं तो जाकर देख लीजिए, सभी वीडियोस आपको इसी चैनल पर टॉपिक वाइज मिल जाएंगी। और कहीं पर अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न होता है, कोई डाउट है या फिर आप हमसे कोई प्रश्न करना चाह रहे हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए और टेलीग्राम चैनल की लिंक मैंने वीडियो के कमेंट बॉक्स में पिन कर दी है, तो वहाँ से जाकर आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। तो खजुराहो की मूर्तिकला, अब सबसे पहले आप ये समझिए कि खजुराहो के मंदिर हैं कहाँ। तो ये आपके हैं मध्य प्रदेश में। और इन मंदिरों का निर्माण किसने करवाया, तो चंदेल शासकों के अंतर्गत यहाँ पर कार्य हुआ है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। चंदेल शासक जिन्होंने 950 से 1100 ईस्वी सन तक शासन की बागडोर संभाली और इन्होंने मध्य भारत में बहुत ऊंचे मंदिरों का निर्माण करवाया, जैसे खजुराहो में कंदरिया महादेव। खजुराहो में बहुत सारे मंदिर हैं, जिनमें से एक यहाँ पर दिया हुआ है कंदरिया महादेव मंदिर, और ये खजुराहो समूह का सबसे भव्य मंदिर है। इन मंदिरों का निर्माण अंतहीन विविधता वाली मानव मूर्तियों से किया गया है, यानी खजुराहो में बहुत मूर्तियां हैं, मूर्तियों की भरमार है। और खजुराहो अपनी कामुक मूर्ति शिल्पों के लिए प्रसिद्ध है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। और आगे समझिए, यहाँ पर खजुराहो में जो मूर्तियाँ बनाई गई हैं, खजुराहो के मंदिरों में जो भी मूर्तियाँ बनाई गई हैं, खजुराहो की मूर्तियों को निर्माण शैली की दृष्टि से तीन भागों में विभाजित किया जा सकता है। यानी यहाँ के मंदिर में जो भी मूर्तियाँ बनी हैं उनको हम निर्माण शैली की दृष्टि से तीन भागों में डिवाइड कर सकते हैं। निर्माण शैली का मतलब है कि उनका निर्माण किस प्रकार से किया गया है। तो यहाँ पर तीन शैलियाँ हैं और पहली हैं स्वतंत्र मूर्तियाँ। स्वतंत्र मूर्तियाँ कैसी होती हैं? ऐसी मूर्तियाँ जो चारों ओर से खोद कर बनाई गई हैं, मतलब ऐसी मूर्तियाँ जिन्हें हम चारों तरफ से घूम कर देख सकते हैं और उनका केवल एक सिरा ज़मीन से जुड़ा है, बाकी चारों तरफ किसी भी सतह से जुड़ा नहीं है। तो ये हैं स्वतंत्र मूर्तियाँ। और ऐसी मूर्तियाँ हमें कहाँ देखने को मिलती हैं? मंदिर के गर्भगृह में।
फिर आती हैं दूसरे नंबर पर त्रिपार्श्वदर्शी मूर्तियाँ। अब नाम से ही आप समझ पा रहे हैं त्रिपार्श्वदर्शी यानी ऐसी मूर्तियाँ जिन्हें हम तीन तरफ से देख सकते हैं। ठीक है, केवल तीन तरफ से देख सकते हैं, सामने से और दाएं से बाएं से। पीछे का जो हिस्सा है वो दीवार से जुड़ा रहता है। इस प्रकार की मूर्तियों का रीढ़ की हड्डी वाला भाग धरातल से जुड़ा रहता है, यानी जो रीढ़ की हड्डी वाला पतला सा भाग होता है केवल ये धरातल से जुड़ा रहता है और बाकी सब उभरा हुआ होता है। तो इन्हें कहते हैं त्रिपार्श्वदर्शी मूर्तियाँ। और फिर आती हैं आपकी तीसरे नंबर पर निम्न उभार वाली मूर्तियाँ। इस प्रकार की मूर्तियों में पीछे का पूरा धरातल, पूरा भाग धरातल से जुड़ा रहता है। यानी जो निम्न उभार वाली मूर्तियां हैं तो इसमें क्या दिया है, निम्न उभार यानी कम उभार, इसमें उभार बहुत कम होता है और पीछे का जितना भाग होता है पूरा दीवार से या फिर सतह से जुड़ा रहता है। तो ऐसी मूर्तियों को केवल हम सामने से ही देख सकते हैं। तो आपको यहाँ पर जो तीन प्रकार बताए गए थे सभी क्लियर हो गए। पहली स्वतंत्र मूर्तियाँ जिन्हें हम चारों तरफ से घूमकर देख सकते हैं, और दूसरी है त्रिपार्श्वदर्शी मूर्तियाँ जिसमें उभार बहुत अधिक होता है, केवल रीढ़ की हड्डी जितना भाग दीवार से लगा होता है और ऐसी मूर्तियों को हम तीन तरफ से देख सकते हैं। तीसरी आती हैं निम्न उभार वाली मूर्तियाँ, कम उभार वाली मूर्तियाँ। इसमें पीछे का पूरा भाग सतह से जुड़ा रहता है और ऐसी मूर्तियों को केवल हम सामने से ही देख सकते हैं क्योंकि पीछे का पूरा भाग धरातल से लगा होता है। और ये खजुराहो की एक तस्वीर है, इसे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मूर्तियों की कितनी भरमार है। अब आगे समझिए, विषय वस्तु के आधार पर खजुराहो की मूर्तियों को पांच भागों में विभाजित किया जा सकता है। इससे पहले आपने पढ़ा निर्माण शैली की दृष्टि से, और अब हम पढ़ रहे हैं विषय वस्तु के आधार पर, यानी कौन कौन से विषयों को यहाँ पर मूर्ति के रूप में मूर्ति का आकार दिया गया है, कौन कौन से यहाँ पर विषय हैं जिनको मूर्ति का आकार दिया गया है। तो ऐसे अगर हम डिवाइड करें विषय वस्तु के आधार पर तो हम पांच भागों में डिवाइड कर सकते हैं, मतलब पांच प्रकार के विषय यहाँ पर मुख्य रूप से चित्रित किए गए हैं। खजुराहो में बनी मूर्तियाँ उन्नति के सर्वोच्च शिखरों पर पहुँची हैं। शरीर की लचक व भावपूर्ण भंगिमाओं के लिए विशेष उल्लेखनीय यह मूर्तियाँ विश्वविख्यात हैं, यानी विश्व भर में इनकी जो प्रसिद्धि है वो फैली हुई है।
इन प्रतिमाओं को प्रमुखतः पांच भागों में बांटा जा सकता है। अब पहले नंबर पर कौन सी मूर्तियां आती हैं? प्रथम वर्ग में मुख्य देवी देवता या तीर्थंकर की प्रतिमाएं आती हैं, जो कि मंदिरों के गर्भगृह में प्रभुत्व दर्शाती हैं और सभंग मुद्रा में खड़ी हुई बनाई गई हैं। तो प्रथम नंबर पर आती हैं वो मूर्तियां जो गर्भगृह में स्थापित हैं, यानी प्रमुख देवी देवताओं की मूर्तियां, और इन मूर्तियों को सभंग मुद्रा में बनाया जाता है। और इसमें कौन-कौन सी प्रतिमाएं आती हैं? तो जैसे विष्णु, शिव, गणपति, महिषासुर मर्दिनी, शांतिनाथ, पार्श्वनाथ आदि देवताओं की प्रतिमाएं आती हैं। और दूसरे वर्ग में कौन सी मूर्तियां आती हैं? दूसरा वर्ग प्रमुख देव के पार्श्व व सहायक देवी देवताओं का है, जो कि मंदिर के अंदर व बाहर बने छोटे-छोटे आलों में रखी गई हैं। दूसरे नंबर पर वो मूर्ति आती हैं जो मुख्य देवता के आसपास रखी होती हैं। पार्श्व का मतलब होता है किनारे, साइड में। तो दूसरे नंबर पे कौन सी मूर्तियाँ आती हैं? जो मुख्य देवी देवता के किनारे बनाई जाती हैं या फिर मंदिर के बाहर जो छोटे-छोटे आले बने होते हैं उनमें रखी जाती हैं। और इनमें कौन सी मूर्तियाँ आती हैं? तो जैसे गंगा यमुना की मूर्तियाँ, नौ ग्रहों की मूर्तियाँ और शिव के अवतार, विष्णु अवतार, शक्ति रूपा आदि को सहचर रूप में प्रमुख प्रतिमा की महत्ता को बढ़ाने के लिए शास्त्रीय मापदंडों की मदद से तैयार किया गया है। यानी जो मुख्य मूर्ति है उसकी शोभा को बढ़ाने के लिए ये मूर्तियाँ उसके साथ में बनाई जाती हैं। ये सभी प्रतिमाएं त्रिभंगी स्थिति में बनाई गई हैं। अब ये जो मूर्तियां हैं दूसरे वर्ग वाली, ये अधिकतर त्रिभंगी मुद्रा में बनी होती हैं। फिर आती हैं तीसरे नंबर की मूर्तियां, और ये कौन सी हैं? तृतीय वर्ग में नारी सौंदर्य, कमनीयता, लावण्य एवं बहुरूपा श्रृंगाररत आकृतियां हैं। यानी तीसरे वर्ग में जो भी आकृतियां हैं वो सभी कैसी हैं? सौंदर्य वाली हैं। सौंदर्य, कमनीयता, लावण्य, लावण्य का मतलब ही सुंदरता ही होता है, और श्रृंगाररत। तो ये सारी मूर्तियां तीसरे वर्ग में आती हैं, जो सुर सुंदरियों या अप्सराओं के नाम से संसार में प्रसिद्ध हैं। तो ये सुर सुंदरियों या फिर अप्सराओं के नाम से जानी जाती हैं। स्तंभ पर बनी ये प्रतिमाएं चारों ओर से गढ़ी गई हैं, जबकि दीवार पर बनी प्रतिमाओं को सामने की ओर से गहराई तक उभार दिया गया है। फिर आती हैं चौथे नंबर की आकृतियाँ। अब इसमें क्या है?
कलाकार ने विभिन्न स्थलों पर लौकिक जीवन की झांकी प्रदर्शित की है। इसमें काम कला से संबंधित प्रतिमाएं हैं और जिसमें मैथुन, आलिंगन आदि के दृश्य हैं। इसमें प्रेमी युगल को सामान्य एवं असामान्य क्रीड़ा में रत दिखाया गया है। इस प्रकार के दृश्य प्रायः उत्तर मध्यकालीन सभी केंद्रों में दर्शाए गए हैं। और सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट ये आपका चार नंबर का है, जिसमें किस प्रकार की मूर्तियां हैं। इसमें लौकिक जीवन की झांकी प्रदर्शित की गई है, यानी यहाँ पर काम शिल्प, जो काम शिल्प से संबंधित मूर्तियां हैं उनके बारे में बताया जा रहा है। और खजुराहो मुख्य रूप से इरोटिक स्कल्पचर्स यानी कामुक मूर्तियों के लिए ही जाना जाता है। तो ये पॉइंट आप अच्छे से ध्यान रखिएगा। और फिर आती हैं, अब देखिए ये हैं कामुक स्कल्पचर्स, ठीक है, तो इस प्रकार की मूर्तियाँ। फिर आते हैं पाँच नंबर पर, ये कौन सी मूर्तियाँ हैं? पंचम वर्ग में पशु जगत का चित्रण हुआ है। पांचवें वर्ग में पशु पक्षियों को दिखाया गया है, जिसमें कल्पित पशु याली या फिर व्याल का चित्रण हुआ है। कल्पित पशु यानी ऐसा जानवर जो वास्तव में नहीं होता है, केवल काल्पनिक रूप से यहाँ पर दिखाया गया है। जैसे आप देख सकते हैं ये जानवर, ऐसा जानवर आपने कभी देखा है? गिरगिट जैसा लग रहा है, इसका जो सिर है वो गिरगिट जैसा लग रहा है, लेकिन ये जानवर है, इसके पूंछ भी है, पैर भी है। तो इस प्रकार का जो कल्पित जानवर है जिसे याली या फिर व्याल कहा जाता है, तो इस प्रकार के जो जानवर हैं वो भी हमें खजुराहो के मंदिरों में दिखाई पड़ते हैं। तो ये हो गई खजुराहो की मूर्तियाँ। अब हम लोग बढ़ते हैं कोणार्क के सूर्य मंदिर की तरफ। कोणार्क का सूर्य मंदिर तेरहवीं शताब्दी के मध्य में कोणार्क के प्रसिद्ध मंदिर का निर्माण नरसिंह वर्मन ने करवाया था। किसने करवाया था? नरसिंह वर्मन। और ये जो आपका कोणार्क का सूर्य मंदिर है किस राज्य में है? तो ये उड़ीसा में है। यह मंदिर सूर्य को समर्पित है। इसकी कल्पना विशाल पहियों पर पत्थर के एक विशाल रथ के रूप में की गई है। जो कोणार्क का सूर्य मंदिर है ये कुछ रथ की तरीके का दिखाई पड़ता है, इसमें पहिए भी बनाए गए हैं। तल देश में बनी मूर्तियों में बनी एक पंक्ति में कहीं राजा स्वयं सवार होकर चल रहे हैं। तल देश का मतलब है नीचे की तरफ, और अनुचर हाथी पर राजछत्र धारण किए हुए चल रहे हैं। कहीं वीर दर्प यानी योद्धा गर्व से सेना दल के साथ में चल रहे हैं, तो कहीं हाथी अपने बच्चों के साथ जंगल में बड़े-बड़े वृक्षों को कुचल कर खा रहे हैं और बच्चों को खिला रहे हैं।
युद्ध क्षेत्र में घुड़सवार चल रहे हैं और तीर्थ यात्री बैलगाड़ियों को दौड़ा रहे हैं। कहीं परिश्रांत पथिक और बैल छाया में बैठकर विश्राम कर रहे हैं तो कहीं पर स्त्रियां भोजन बना रही हैं। तो इस प्रकार के दृश्य मंदिर की निचली सतह में यहाँ पर दिखाए गए हैं। यहाँ पर अनेक प्रकार के काल्पनिक जीव भी दर्शाए गए हैं। जैसे अभी आपने खजुराहो में पढ़ा कल्पित पशु याली, वैसे ही कोणार्क के सूर्य मंदिर में भी बहुत सी मूर्तियाँ ऐसी हैं जहाँ पर काल्पनिक पशुओं को दिखाया गया है। और गज, नाग नागिन इत्यादि, हाथी के ऊपर शेर जैसी आकृति, हाथी के ऊपर शेर जैसी आकृति, क्या ऐसा हो सकता है कोई जानवर आधा हाथी जैसा हो आधा शेर जैसा हो? नहीं होता है। तो इस प्रकार की आकृतियाँ यहाँ पर दिखाई गई हैं जो कि काल्पनिक हैं। एवं एक जानवर मनुष्य की पीठ पर खड़ा हुआ है आदि अनेक काल्पनिक मूर्तियाँ यहाँ पर दृष्टिगोचर होती हैं। तीसरी पंक्ति में स्त्री और पुरुष के प्रेम मिलन विषयक मूर्तियों का अंकन किया गया है और इनमें कोई कोई मूर्ति इतनी अधिक बीभत्स है कि कामसूत्र में भी उसका कोई वर्णन नहीं किया गया है। यानी जैसे अभी मैंने आपको बताया कि खजुराहो में इरोटिक स्कल्पचर्स बने हैं, काम शिल्प बने हैं, वैसे ही जो आपका कोणार्क का सूर्य मंदिर है यहाँ पर भी कामुक मूर्तियाँ बनाई गई हैं। तो वही चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है कि कोई कोई मूर्ति इतनी बीभत्स है कि उसका काम सूत्र में भी कोई वर्णन नहीं है। और जो आपका काम सूत्र ग्रंथ है ये काम कला से ही संबंधित है। जगमोहन की छत के ऊपर वाले बरामदे में विभिन्न प्रकार के वाद्य यंत्रों सहित नृत्य भंगिमाओं में खड़ी नायिकाओं के रूप अतुलनीय हैं। जगमोहन की छत, अब जगमोहन आप नहीं समझ पा रहे होंगे तो ये मंदिर का ही एक भाग है, ठीक है। तो जगमोहन की छत के ऊपर वाले बरामदे में विभिन्न प्रकार के वाद्य यंत्रों सहित, वाद्य यंत्र आप समझते हैं जो संगीत वाले यंत्र होते हैं, ठीक है। तो वाद्य यंत्रों सहित यहाँ पर बहुत सी नायिकाएं बनी हैं जो अपने हाथ में वाद्य यंत्रों को पकड़े हुए हैं, बजा रही हैं। इन मूर्तियों पर चूने का पलस्तर लगाकर विभिन्न रंग भरे गए हैं। जैसे यहाँ पर एक नायिका बनी हुई है ढोलक बजाती, ढोलक बजाती नायिका, और इसे आप यहाँ पर चित्र में देख भी सकते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पर आपका कोणार्क के सूर्य मंदिर का एक एक मूर्ति है। मंदिर की बाहरी दीवारों पर बनी विशेष मूर्तियाँ। मंदिर के बाहर तीनों दीवारों पर तीन पार्श्व देवताओं ब्रह्मा, विष्णु, महेश की मूर्तियाँ हैं। यानी मंदिर की जो तीन दीवारें हैं उन पर ब्रह्मा, विष्णु, महेश की मूर्तियाँ बनी हुई हैं जो सूर्य के तीन विशेष रूपों को व्यक्त करती हैं।
वेदों में सूर्य को प्रातः काल में ब्रह्मा यानी सृष्टिकर्ता, मध्याह्न में महेश्वर यानी ध्वंसकर्ता, विनाशकर्ता और सायंकाल में विष्णु यानी पालनकर्ता के रूप में वर्णित किया गया है। तो यहाँ पर जो भगवान सूर्य हैं उनको तीन रूपों में दिखाया गया है, सृष्टिकर्ता के रूप में यानी ब्रह्मा जी के रूप में, और भगवान शिव के रूप में यानी संहारकर्ता के रूप में, और सायंकाल में जो भगवान विष्णु हैं उनके रूप में यानी पालनकर्ता के रूप में। तो यहाँ पर जो सूर्य भगवान हैं उनको तीन रूपों में प्रस्तुत किया गया है। और यहाँ पर एक श्लोक भी है जिसमें क्या दिया हुआ है, उदय ब्रह्मा रूपे मध्याह्ने तु महेश्वरः अस्तकाले स्वयं विष्णु त्रयो मूर्ति दिवाकरः। यानी सूर्य का जब उदय होता है तो उदय ब्रह्मा रूपे यानी उदय के समय उसे ब्रह्मा का रूप माना गया है। और ब्रह्मा कौन है? सृष्टि का निर्माण करने वाले हैं, सृष्टिकर्ता हैं। मध्याह्ने तु महेश्वरा, और मध्यकाल में उन्हें भगवान शिव का रूप माना गया है। महेश्वर यानी भगवान शिव, शिव का रूप माना गया है। और भगवान शिव कौन से हैं? उनको माना गया है विनाशकर्ता के रूप में, संहारक के रूप में। और अस्त काले स्वयं विष्णु, और जब सूर्य अस्त होता है उस समय उसे भगवान विष्णु का रूप माना गया है और भगवान विष्णु पालनकर्ता के रूप में जाने जाते हैं। त्रयो मूर्ति यानी तीनों मूर्ति दिवाकरा किसकी हैं? तीनों मूर्ति हैं सूर्य भगवान की। अब समझिए जगमोहन की प्रतिमाएं, यानी मंदिर का जो एक भाग है जिसका नाम है जगमोहन, वहाँ पर कौन-कौन सी प्रतिमाएं बनी हुई हैं, तो चलिए समझते हैं। जगमोहन के प्रधान प्रवेश द्वार के ऊपर एक विशाल क्लोराइड पत्थर पर नौ ग्रहों की सुंदर मूर्तियां बनी हुई हैं। तो जहाँ से जगमोहन के अंदर प्रवेश किया जाता है, प्रवेश द्वार पर क्लोराइड, यहाँ पर क्लोराइड पत्थर लिखा हुआ है, ये ध्यान रखिएगा, क्लोराइड पत्थर से नौ ग्रहों की मूर्तियाँ बनाई गई हैं और ये मूर्तियाँ वास्तविक लगती हैं, यानी बहुत ही इनको अच्छे ढंग से बनाया गया है कि ये मूर्तियाँ वास्तविक लगती हैं। केवल एक दो को छोड़कर सभी एक समान हैं, यानी नौ ग्रहों की मूर्तियाँ बनाई गई हैं तो एक दो को छोड़कर लगभग सभी मूर्तियाँ एक ही जैसी लगती हैं। और हाथों में अक्षय माला और कमंडल लिए पद्मासन में बैठी हैं। और ये जो नौ ग्रहों की मूर्तियां हैं अपने हाथों में अक्षय माला लिए हुए और कमंडल लिए हुए पद्मासन में बैठी हैं।
कोणार्क मंदिर के महान निर्माता नरसिंह को अपने अंतःपुर में सुंदर महिलाओं से घिरे हुए संगीत सुनते हुए एक झूले पर दिखाया गया है। और इस मंदिर का निर्माण करने वाले जो राजा थे नरसिंह वर्मन, इनको महिलाओं से घिरे हुए, यानी राजा को चारों तरफ से महिलाओं ने घेर रखा है और झूले पर दिखाया गया है इनको संगीत सुनते हुए। और ये दृश्य अंतःपुर का है। अंतःपुर आप समझते हैं जहाँ पर जो राजाओं की रानियाँ रहती थी या फिर जो भी महिलाएं हैं जहाँ पर रहती थी उसे बोलते थे अंतःपुर। ठीक है, तो इसी के साथ आज की वीडियो समाप्त होती है और आशा करती हूँ कि आज की क्लास आपको पसंद आई होगी। सो प्लीज़ दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद साथियों। जय हिंद।